हलो आपको बताऊंगा कि आप कैसे घर पे पॉमेगनेट मतलब अनार की कलम को कैसे घर पे गो कर सकते हैं लेकिन उससे पहले आप नीचे दी हुए सब्सक्राइब बट्मे क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो चलिए शुरू करते हैं है तो उसके लिए जैसे ही सबसे पहले हम रहे क्या है कि जैसे है आनार की टीन ब्रांच तो है के प्लेड में से उखाड़ा है तो एक बात का ध्यां रखने हैं कि जो आप मतलब कलम ले रहे हैं वो पैंसल के इसमान होने चाहिए मतलब कि जो उसकी तिकनेस है वो पैंसल के इसमान होने चाहिए और यह मेरे पास मेरी गार्डन सोयल है इसे मैंने कुछ सेंड का मिक्चर इस्तिमाल किया है और यह सबसे इंपॉर्टन ची अलोवेरा का मिक्चर तो इसे हम एज़ा यूजरी रूटिंग हार्मॉन इस्तिमाल करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमें दो तिन कलमें त्यार कर लेनी है तो जैसे कि यह मेरे ब्यास एक प्रांचिस है तो हमें जो कटिंग लेनी है वो लगबग 10-12 cm की होनी चाहिए और उसकी थिकनेस एक पैंसल के समान होनी चाहिए मतलब जो कलम आप ले रहे हैं वो पैंसल के समान मोटी होनी चाहिए तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें दो तिन आंख भी आप देख सकते हैं मतलब जहां से न्यू ब्रांचिस बनेंगी तो दस परां सेंटिमेटर की एक कलम काट लें तो हमें इसे यहां से काट लेना है तो यह कलम उनार की कलम बिल्कुल तयार है तो इसी तरह से सभी की सभी कलम को तयार कर लेना है और एक बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो आप ब्रांचिस मतलब जो कलम ले रहे हैं उसमें बहुत सी आंख होना बहुत जोरी है क्योंकि वहीं से वामें गर्नेट की जो नई शूट्स है पतल नई ब्रांचिस की वो ग्रोथ शुरू होकि तो उसी तरह से यह मैंने दूसरी कटिंग भी इसी तरह से तियार कर लेनी है और जो एक्स्ट्रा लीव्स होते हैं उन्हें हटा देना है और यह ग्रोइंग सीजन के बारे मैं आप तो बताना जाओंगा कि हम लगबक दसंबर से फरबरी के महिने में अनार की जो कटिंग है वो लगा सकते हैं तो जैसे कि यह मैंने सभी की सभी कटिंग को त्यार कर लिया है और उसके बाद हमें क्या करना है कि जो कलम के नीचे से कि 45 डिग्रे का एंगल का एक कट लगाना है तो जैसे याप वीडियों में देख रहे हैं। इसी परकार सभी की सभी कटिंग में 45 डिग्री का एक कट लगा लेना है। इससा पैदा और यह होता है कि यिस ले जल्दी से जल्दी रूर्स की ग्रोध हो जाती है। तो इसलिए हम 45 degree का एक कट लगाते हैं तो यह इसी प्रकार 3 की 3 कटिंग हमारे पास त्यत्ता है आ रहे हैं तो उसके बाद हमें क्या करना है कि जो हमने एलो विरा का जो मिक्षर लिया है जो mixture त्यार किया है इन सभी की सभी cutting को लगबग 2 घंटो तक उस aloe vera के mixture में रख देना है तो कि यो aloe vera एक rooting hormone है तो यह एक बहुत ही बैथर source है Pomegranate cutting को grow करने के लिए तो हम इसमें लगबग 2 घंटो तक aloe vera के mixture में इसे dip करके रख देंगे लगबग 2 घंटे हो चुके हैं हमारे Pomegranate बत्रव अनार की cutting को aloe vera में रखे हुए तो अब हमें इसे इसे इस pot में लगाएंगे तो जैसे उसके लिए मैं एक pencil का इस्तिमाल करना हूँ तो सबसे पहले हमें अपनी garden soil और जो सेंड का मिक्चर में आपको बलाब बताया था उसकी मतलब उससे मतलब इस pot में हमें तीन hole कर लेने हैं तांकि जो हमारी cutting है वो असानी से इस pot में लग जाए तो उसके लिए तो आप उसके बाद हमें एक cutting को कुछिस तरह से लग बग एक डोड इंच तक एक ड़ड इंच तक cutting को मिट्टी में मतलब इस pot में लगा देना है तो इसी तरह से सभी की सभी cutting को इसी परकार इस pot में लगा देना है और सभी की cutting को लगाने के बाद हमें इसमें पानी डाल करना है पानी आड़ करना है तो एक बात का ध्यान रखना है कि जो pot की जो soil है वो कभी भी सूकनी नहीं जाहिए मतलब कभी भी dry नहीं होनी जाहिए वरना जो हमारी जो पॉमेगरनेट की जो cutting है वो नहीं grow हो पाएंगी मतलब हर टाइम इसमें नमी होना बहुत ही जुरूरी है तब ही हमारी पॉमेगरनेट की जो cutting है वो grow होंगी तो इसे इन कलमों को ध्यान से रखना है मतलब जे कहीं हिले ना तो इसे दूप में लगबग 20 पच्ची दिन्स के लिए आप इसे इसी तरह से दूप में छोड़ दें लगबग 20-25 दिन हो चुके हैं हमने इस cutting को मतलब आमेगरनेट की cutting को इस पार्ट में लगाया हुआ था तो उन cutting में से यह रडड कलर के जो बिलकुल नए ग्रोथ के जो लीव से मतलब जो शॉट्स है वो आप देख सकते हैं मतलब जो इन में से दो cutting हैं जो उनकी जो ग्रोथ हो शुरू हो चुकी है यह आप देख सकते हैं यह देखिए जो लीव्स आप देख सरे हैं वे बिल्कुल नए लीव्स है और यह तभी पॉसिबेल है जब आपके पास एलोवेरा का जो रूटिंग हार्मोन है जा कुछी अलग तरह का रूटिंग हार्मोन है तभी आप पॉमेंगरनेट की कटिंग को सक्सेस्फुल गो कर सक तो धन्यमाद अगर आपको यह मेरे वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीस इसे लाइक करें और मेरे चैनल को भी सस्क्राइब कर लें तांकि जो मेरी गार्णिंग जो वीडियो है वो सबसे पहले आप देख सकें धन्यमाद कर दो अपार आपको अजयो है वीडियो है वीडियो है वीडियो है वीडियो है प्लीस इसाने प्लीस एले उन्यमाद